नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में असिस्टेंट प्रोफेसर कॉलेज कैडर की जो परीक्षा होने जा रही है उसको लेकर के हम आज प्रीवियस ईयर पेपर लेके आए हैं। बहुत सारे ऐसे मेरे यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स थे या कुछ एक स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनका ये बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि जो एचपी कॉलेज का जो कॉलेज कैडर की परीक्षा है इसको आपके साथ डिस्कस कर दिया जाए एंड किस तरीके के इसमें प्रश्न रहते हैं और कौन-कौन सी जो बुक्स हैं वो इस एग्ज़ाम को पास करने के लिए उपयोगी हो सकती हैं। मतलब आपको आइडिया हो जाएगा यहाँ से कि जो लेवल है वो कैसा रहने वाला है और नेचर जो है क्वेश्चंस का वो कैसे रहता है। बाकी यहाँ पर हम जो आज ये पेपर डिस्कस कर रहे हैं, देखिए ये प्रीवियस ईयर पेपर है जो 2017 में हुआ था एंड अभी आप सब लोग जानते हैं कि अभी जो प्रक्रिया है कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की प्रक्रिया वो लगभग लगभग शुरू हो गई है और बहुत सारे एग्जाम इसमें हो भी चुके हैं, लेकिन हिंदी और जो बड़े-बड़े एग्जाम हैं हमारे वो अभी नहीं हुए, जैसे हिस्ट्री हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, तो ये जो एग्जाम है अभी होने बाकी हैं। तो आज हम इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये कॉलेज कैडर की जो परीक्षा है इसका जो पेपर हमारा पहले हो गया है इसको डिस्कस करने जा रहे हैं और ये हमारा फर्स्ट पार्ट रहेगा और इसको हम दो दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। आगे के आधे जो क्वेश्चन है वो हम दूसरे पार्ट्स में इसके लेके आएंगे। तो I hope कि ये वाला जो वीडियो है आप सब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होगा उन कैंडिडेट्स के लिए जो इस परीक्षा में बैठने वाले हैं और जो लोग इन फ्यूचर भी हिमाचल प्रदेश में टीचिंग का करियर देख रहे हैं अपना, कि किस तरीके की यहाँ जो कॉलेज कैडर की परीक्षा है वो रहती है। तो चलिए यहाँ पर देखिए इसमें लिखा भी है assistant professor college cadre Hindi. यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास ये ए सीरीज़ का पेपर है। अगर आपके पास नहीं भी है ये वाला पेपर तो ये भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो मैं आपको इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको दे दूंगा, वहाँ से आप इसको सीधे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड हैं और बाकी सारी चीज़ें आप सब लोग इसमें खुद से पढ़ लेना, बाद में क्या क्या चीज़ें हैं, नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी, ये आप सब लोग I think पता ही होगा आप सब लोगों को। तो हम सीधे क्वेश्चंस पर आ जाते हैं कि किस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो इसमें पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर देखिए आपकी स्क्रीन पर रखा गया है कि जिस प्रकार यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं, जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार ये कहता है कि हृदय की मुक्तावस्था क्या कहलाती है, रस दशा कहलाती है। यह कथन किस किस हिंदी आलोचक का है। एक चीज़ आपको पहले पहल ध्यान रख लेनी है, इस वाली एग्जाम को पास करने के लिए आपको क्या चीज़ जरूरी है, वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास। ये वाली पुस्तक किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। और इससे पहले मैंने आपको अपने जो पहले एक वीडियो हमने बनाया था, चाहे वो एलटी कमीशन हो, चाहे यूजीसी नेट की के लिए कौन सी किताबें महत्वपूर्ण हैं, उनको लेकर के वीडियो बनाया था। वहाँ पर हमने डिटेल तरीके से बताया कि शुक्ल का जो हिंदी साहित्य का इतिहास वाली पुस्तक है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है, उसको आप ज़रूर लीजिए, वहाँ से आपको बहुत सारे प्रश्न जो है वो रहते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए ये वाली जो लाइन है ये अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती रहती, देखना कि आत्मा की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है। ये किसने कहा था? तो आपको सिंपली याद रखना है कि ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस बात को कहा था। और ये इनके निबंधों से ली गई रचना है, देखना, इसको आपने ध्यान रख लेना है। और जितने भी यहाँ पर राइटर्स और भी हैं उनकी भी ज़्यादा महत्वपूर्ण कथन है, लेकिन वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन शुक्ल को आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक जो है उसको पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आपने शुक्ल का इतिहास नहीं लिया है तो मैं समझता हूँ अगर नहीं भी लिया है तो भी आप इसको कहीं ना कहीं से समराइज करके देख लीजिए, उसकी पीडीएफ आपके पास होगी तो वो आपको उपयोगी साबित हो सकती है। इसके अलावा डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक है जो है वो भी आप खरीद सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, कल्पना दो प्रकार की होती है, विधायक और ग्राहक। कभी कभी में विधायक कल्पना अपेक्षित होती है और श्रोता या पाठक में अधिकतर ग्राहक होती है। तो कल्पना के संदर्भ में ये वाला जो मत है, देखिए ये किसका है, ये भी जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल रहे हैं उन्हीं का ही मत रहा है। और आप इस परीक्षा में देखेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल को बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है और उनसे लगभग लगभग आप देखेंगे इसमें आपको 10-15 क्वेश्चंस तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल से ही मिल जाएंगे। तो बहुत ही ज़रूरी पुस्तक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास। और उसके द्वारा जो चिंतामणि भाग एक भाग दो, मतलब जो उनके निबंध संग्रह हैं, निबंधों से भी उनकी बहुत सारी पंक्तियां हैं। आप देख भी रहे होंगे कि ये जो दो पंक्तियां जिसकी बात मैंने अभी आपको की, दोनों ही इनके निबंधों से ली गई है। और आपके लिए काम ये बनता है अब कि कौन से निबंध हैं जिनसे इनकी इन पंक्तियों को रखा गया है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, देखिए अचिंत्य भेदाभेदवाद के प्रवर्तक कौन है। देखिए दूसरा प्रश्न, ये तीसरा जो प्रश्न आया यह है हमारे पास भक्ति काल से। यहाँ पर हमारा सिंपल सी चीज़ है, देखिए जितने भी हमारे भक्ति काल के संप्रदाय हैं, चाहे वो सगुण भक्ति के हों चाहे निर्गुण भक्ति के हों। निर्गुण भक्ति में भी आप देखेंगे ज्ञानाश्रयी शाखा हो या फिर प्रेमाश्रयी शाखा हो, यहाँ पर जितने भी संप्रदाय हैं उन संप्रदायों के पहली चीज़ तो हमें प्रवर्तकों का पता होना चाहिए, उन संप्रदायों में ईश्वर का रूप क्या है वो चीज़ पता होनी चाहिए, और दूसरी चीज़ ये याद रख लेना है कि उसका जो प्रमुख जो सिद्धांत है वो क्या है। तो यहाँ पर जो अचिंत्य भेदा भेदवाद है, देखिए ये किसका था, ये था चैतन्य महाप्रभु का। अगर आप जो है पुराने पेपर देख रहे देखेंगे वहां पर जो आंसर की आप चेक करेंगे तो वहां पर इसका आंसर इन्होंने कुछ अलग बताया है, तो आपने उस, उसके आधार पर नहीं रहना है, है ना। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा, अचिंत्य भेदा भेदवाद, ये चैतन्य महाप्रभु का है। जबकि हम भेदा भेदवाद की बात करते हैं तो वो कहाँ से है देखना, वो है आपका निम्बार्क संप्रदाय से, जिसका जो दार्शनिक मत था द्वैताद्वैतवाद, ठीक है, ये चीज भी आपने याद रख लेनी है। और इसी निम्बार्क संप्रदाय का ही एक अलग संप्रदाय जो माना जाता है वो था चैतन्य संप्रदाय। दूसरा एक और संप्रदाय निकला उससे, वो था आपका सखी संप्रदाय, जो स्वामी हरिदास ने चलाया था, जिसको हरिदासी संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। तो ये दो चीजें हैं देखना, इन दोनों बातों को आपने थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि आपको भक्ति काल के जितने भी संप्रदाय रहे हैं उन सब संप्रदायों को थोड़ा सा पढ़ के जाना है, एंड साथ साथ में उन संप्रदायों के प्रमुख सिद्धांत क्या रहे और उनका जो दार्शनिक मत था उसको भी आपने यहाँ पर याद रख लेना है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। चौथा प्रश्न देखिए, एक बार फिर से जो आपका भक्ति काल से ही रखा गया है, यहाँ पर बोला गया है कि जो अद्वैत वेदांत है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन से हैं? तो सबसे पहले हमारे पास अद्वैतवाद ही आता है, तो शंकराचार्य ने चलाया था और इसीलिए शंकराचार्य को भक्ति काल का प्रमुख जो पुरस्कर्ता भी माना जाता है, देखना प्रारंभिक जो भक्ति आंदोलन का। एंड इसके विरोध में ही आगे जो ये चार संप्रदाय थे जो भक्ति काल के प्रमुख बड़े संप्रदाय माने जाते हैं, श्री ब्रह्म, रुद्र और निम्बारक संप्रदाय, वो इसके विरोध में ही निकले थे, क्योंकि शंकराचार्य का जो ये अद्वैतवाद है ये क्या कहता है कि जो जगत है वो क्या है, मिथ्या है, केवल ईश्वर क्या है वो एक ही है, इसलिए वो भिन्न नहीं है, इसलिए ये अद्वैतवाद की बात करता है। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। अद्वैतवाद के बाद मध्वाचार्य ने कौन सा चलाया, इसने आपका द्वैतवाद चलाया, इसने बोला कि दो है, जीव और ब्रह्म, जो है दो चीजें हैं, एक नहीं है। वल्लभाचार्य ने क्या चलाया, इसका आपका जो शुद्धाद्वैतवाद था देखना, ये आपको ध्यान रख लेना है। फिर रामानुजाचार्य आया था, इसका क्या है, इसका आपका श्री संप्रदाय रहा, जिसमें आपका विशिष्टाद्वैतवाद की बात ये करता है। तो ये जो सारी चीजें हैं, इन बातों को आपने यहाँ से जरूर याद रख लेना है। देखिए यहाँ से हमेशा जो प्रश्न पूछा जाता है इन भक्तिकालीन चार प्रमुख संप्रदायों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ब्रह्म माया संबंध से रहित होने के कारण शुद्ध है, कारण रूप और कार्य रूप दोनों प्रकार से ब्रह्म शुद्ध है, माइक नहीं, कहने वाले प्रथम आचार्य कौन है? तो देखिए मैंने अभी ऊपर वाले क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया तो हमने शुद्धाद्वैतवाद की बात कही, तो शुद्धाद्वैतवाद का जो सिद्धांत दिया था ये दिया था आचार्य वल्लभ ने, ठीक है। तो वल्लभाचार्य का ये सिद्धांत है। वल्लभाचार्य ने वेदांत सूत्र के आधार पर भी एक रचना रची है, देखना जो अणुभाष्य है उसको भी आपको याद रखना पड़ेगा, बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है। और वल्लभाचार्य ने ही क्या है, पुष्टि मार्ग का सिद्धांत दिया। वल्लभाचार्य किस भक्तिकाल के प्रसिद्ध लेखक के गुरु रहे हैं, ये बात भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। ऐसे ही आपको एक प्रश्न से बहुत सारे प्रश्न जो है और भी बनाने की ज़रूरत है, और ऐसे अगर आप बनाएंगे तो मैं समझता हूँ कोई ज़्यादा मुश्किल वैसे ये परीक्षा नहीं है, लेकिन हम डिटेल तरीके से पढ़ेंगे तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा। हालांकि नेगेटिव मार्किंग होगी तो थोड़ा रहता ही है, तो ये चीज़ हमें थोड़ा सा इसमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए निम्न में से अष्टछाप के कवियों में शामिल नहीं है। तो ये कॉमन सा प्रश्न है, बहुत ही इस तरीके के प्रश्न हम एलटी टेट से लेकर के पीजीटी, एलटी कमीशन वगैरह हर जगह देखते रहते हैं कि ये प्रश्न जो है, चाहे वो यूजीसी नेट की ही परीक्षा क्यों ना हो, वहां पर भी पूछे जाते रहते हैं कि हमें जितने भी रचनाकार हैं, ना सिर्फ अष्टछाप के कवि हैं, बल्कि चाहे वो निर्गुण संत हैं, सूफी संत हैं, या फिर आपके जो कृष्ण कवि हैं, राम कवि हैं, उनका भी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है। देखिए अष्टछाप के कवियों में भी ये बात आई है, है कि कौन सा अष्टछाप का कवि नहीं है, तो यहाँ पर जो हित हरिवंश हैं ये अष्टछाप के कवि नहीं थे, ठीक है। फिर अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी, ये वाला प्रश्न भी बनता है। अष्टछाप की स्थापना किसने की थी, ये भी प्रश्न बनता है। अष्टछाप में किन दो प्रमुख जो भक्त कवि हैं उनके शिष्यों को रखा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास, नंद नंददास एंड कृष्णदास, कुंभन दास वगैरह वगैरह, ये जो सारे नाम आते हैं सूरदास को लेकर के, इन सबको आपको याद रख लेना है कि ये क्या हैं, अष्टछाप के कवि हैं। और मतलब सिंपल सा है यहाँ पर इस प्रश्न को रखने का कि आपको जितने भी रचनाकार हैं हिंदी साहित्य के, उनकी थोड़ी बहुत पहचान करना बहुत ज़रूरी है कि कौन किस युग में हुआ और वो किस प्रकार का लेखक रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर सातवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से अन्योक्ति ग्रंथ नहीं है। तो यहाँ पर देखिए अन्योक्ति ग्रंथ पूछा गया है, तो यहाँ पर जो साहित्य दर्पण है यह जो है हमारा अन्योक्ति ग्रंथ नहीं होगा, बाकी हमारे पास क्या है, अन्योक्ति ग्रंथ हो जाएंगे। तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर ये वाला भी पूछा गया है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है, इंपॉर्टेंट है। जैसे कुमारपाल प्रतिबोध किसकी रचना है, गाथा सप्तशती किसकी रचना है, भामिनी विलास शीर्षक से किसने लिखा था, इस तरीके से आप थोड़ा सा और भी याद रख लीजिए। और जितनी भी आपकी ये प्रमुख प्रमुख रचनाएं हैं इनको आपने थोड़ा सा याद रख लेना। ये साहित्य शास्त्र के अंतर्गत आने वाली एक प्रसिद्ध रचना है देखना, साहित्य दर्पण। इसके रचनाकार कौन है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइए। बहुत ही आसान सी रचना है और हमेशा परीक्षा में बार बार पूछी जाती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन है। तो वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन था ये, यहाँ पर इसको बताने की जरूरत भी क्या है आपको, मतलब सिंपल सा इंडिकेशन ये है कि आपको साहित्य शास्त्र से या जो हमारा ये भारतीय काव्यशास्त्र जिसको हम कहते हैं उससे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, देखना कि सीधा प्रश्न पूछा जा रहा है कि कौन सा रचनाकार रहा, उसकी कौन सी रचना रही है। तो वामन आप सब लोग जानते हैं काव्यालंकार सूत्र थी, अभिनव गुप्त की आपको खैर पता है, तंत्रलोक है, भरत मुनि की कौन सी है तो वो आपकी नाट्यशास्त्री है, और रुद्रट की काव्यालंकार ही रही है जिस शीर्षक से वामन ने भी लिखा था। और बाकी भी बहुत सारे राइटर्स हैं देखना यहाँ पर भारतीय काव्यशास्त्र के, जिनकी रचनाओं को आपको जरूर याद रखना पड़ेगा, सीधा सा प्रश्न वहां से आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, निम्नलिखित में से नाटक के जो प्रमुख अंग हैं उनमें कौन सी चीज जो है शामिल नहीं है। तो नाटक के अंगों में जो शामिल चीज नहीं है देखिए वो कौन सी हो जाएगी यहाँ पर, तो यहाँ पर इसमें से जो ध्वनि है वो इसमें शामिल नहीं होगी। बाकी वस्तु, नाटक में जो एक कथानक है, मतलब एक स्टोरी जो है वो ज़रूर रहेगी रहेगी। और इन चीज़ों को हमने एलटी कमीशन के जो हमारे क्लास के स्टूडेंट हैं देखना या पीजीटी कमीशन में बता दिया था। तो अगर वो स्टूडेंट्स भी इस एग्ज़ाम को देना चाह रहे हैं जिनके पास नेट है तो उनके लिए खैर ये चीज़ें अभी शायद अगर आपके पास नेट नहीं है तो मैं समझता हूँ कि वो लोग ना ही दें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि जो है हम क्या इसको दे सकते हैं, तो नेट के बिना जो है हम इसको इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते हैं। उन लोगों के लिए यह है जो नेट पास किए हैं या फिर एचपी सेट की परीक्षा जिन्होंने उत्तीर्ण की है वही इस एग्ज़ाम में बैठ सकता है। ठीक है, तो पहली चीज़ क्या रहेगी इसमें कि हमारे पास एक स्टोरी रहेगी नाटक के लिए, क्योंकि बिना स्टोरी के तो नाटक चल ही नहीं सकता, तो इसलिए सबसे पहली चीज़ जो है हमारी वस्तु तत्वों की रहती है।
अभिनय, अभिनय नाटक का सबसे अभिन्न अंग माना जाता है, देखना अभिनय करना। तो अभिनय के बिना नाटक की कल्पना नहीं हो सकती। एक उसमें रस की बात जरूरी है कि रस अगर उसमें ना हो, रस से मतलब क्या होता है यहाँ पर कि जो भी हमारा पाठक या श्रोता है, है ना, जो हम आनंद की अनुभूति हमें होती है उसको ही हम क्या कहते हैं, रस कहते हैं। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी थी। बाकी जो ध्वनि है वो इसमें नहीं आएगा जो प्रमुख तत्वों में। हालांकि कुछ लोग कहेंगे कि ध्वनि की तो आवश्यकता रहेगी रहेगी, लेकिन मूक भी तो अभिनय होता है और वो मूक अभिनय भी हमें क्या करता है, वो हमें आनंद की अनुभूति प्रदान करता है। तो इसको हम कहते हैं कि जो ये इतना कंपल्सन नहीं है कि आपको ध्वनि तत्व जो है वो जरूरी है। तो इसलिए यहाँ पर जो प्रमुख है, जो नहीं है, वो क्या होगा, ध्वनि संप्रदाय हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दसवां प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर लिखा है रस सिद्धांत विरोधी आचार्य। तो अभी तक तो आपने देखा यहाँ पर मैक्सिमम जो क्वेश्चंस हैं या तो साहित्य शास्त्र से रखे गए थे या जो आलोचनात्मक जो रचनाएं रही हैं, जो पद्धतियां रही हैं, है ना, वहां से पूछा गया था। देखना जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल को हमने पढ़ा, दोनों ही उनके जो कथन थे वो कहाँ से थे, उनकी आलोचना से पूछे गए थे, जो उनके चिंतामणि भाग में संकलित हैं उनके निबंध उनसे। अब मैंने आपको काम दे दिया है कि किन निबंधों में से वो पंक्तियां हैं वो आपने ढूंढ के रखना है। तो यहाँ पर देखिए रस सिद्धांत विरोधी जो आचार्य कौन सा नहीं है, तो यहाँ पर जो रस सिद्धांत विरोधी आचार्य हैं वो हैं आपके भामह। भट्ट लोलट क्या करते हैं आपके, ये इन्होंने इसका क्या किया है, रस सूत्र की इन्होंने व्याख्या की थी, देखना, ठीक है। वैसे ही आपके पास शंकुक और रुद्रभट्ट ये भी रस सिद्धांत के आचार्य माने जाते हैं, लेकिन भामह जो थे ये क्या थे, ये अलंकारवादी आचार्य माने जाते हैं। इस चीज को आपने यहाँ पर याद रख लेना। देखिए भामह बहुत ही इंपॉर्टेंट राइटर हैं और इनकी काव्यशास्त्र के संदर्भ में एक बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति भी है, उसको भी कई बार पूछा जाता है। देखना शब्दार्थो सहितो काव्यम, उसको भी आप याद रखिए एंड इनकी जो रचना है उसको भी आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। दूसरी चीज़, एक प्रश्न और भी बनता है देखना, चाहे वो भामह हो, भरत मुनि हो या कोई और हो, उन्होंने काव्य के गुणों की संख्या कितनी मानी थी उस चीज़ को भी आप याद रखिए, वहां से भी पूछा जाता है। काव्य दोष कितने हैं वो भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखने वाली बात है। नेक्स्ट आता है अगला प्रश्न, फिर से भारतीय काव्यशास्त्र से ही पूछा गया है और यहाँ पर भी डायरेक्ट प्रश्न पूछा गया है। देखिए काव्य कौतुक के रचनाकार कौन है, तो काव्य कौतुक जो रचना रही है देखिए ये है आपकी भट्टौत की। कई जगह आपको इस तरीके से लिखा रहेगा देखना भट्टौत, तो आपको ये एक ही नाम याद रखना है। देखिए दोनों एक ही चीजें हैं। तो इन्होंने ये रचना रची थी भट्टनायक की। खैर भट्टनायक ने जो है, जो भरत मुनि ने रससूत्र दिया था विभावानुभाव व्यभिचारी भाग संयोगाद रस निष्पत्ति, उसकी उसने व्याख्या की थी भोगवाद के नाम से। तो इस बात को आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। जबकि कुंतक जो रहे इन्होंने वक्रोक्ति जीवित शीर्षक से एक रचना लिखी थी, देखना वक्रोक्ति जीवितम, और वक्रोक्तिवाद सिद्धांत के ये प्रवर्तक रहे हैं। अभिनव गुप्त इन्होंने जो आपका अभिव्यक्तिवाद कहकर उसकी व्याख्या की है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए इन प्रश्नों को। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए भरत मुनि के रस सूत्र के आधार पर रस की व्याख्या करने वाले आचार्यों का सही क्रम। यहाँ पर दो चीजें हमारे सामने क्लियर हो जाती हैं। पहली चीज तो ये याद रख लेना है कि भरत मुनि का जो रस सूत्र था उसके कितने व्याख्याकार हुए हैं। वैसे तो ग्यारह थे, लेकिन उनमें से जो प्रमुख हैं देखिए वो चार ही हैं और यही सर्वमान्य मत भी है, ये भी आपको याद रख लेना है। अधिक अगर कई बार मान लीजिए कभी इन केस इस तरीके से पूछा जाता है कि कितने लोगों ने इसकी व्याख्या की है, मतलब कौन कौन व्याख्याकार, तो वैसे तो ग्यारह हैं, लेकिन यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि चार ही व्याख्याकार हैं। तो कौन से हैं ये आपको याद रखना है। सिंपल यहाँ पर जो ये नाम दिए हैं ये तो आपका ऑलरेडी पहले ही प्रश्न निकल जाएगा कि चार व्याख्याकार हैं इस रससूत्र के। रससूत्र कौन सा है ये भी कई बार पूछा जाता है, देखना विभाव अनुभाव व्यभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति, इस तरीके से आपको ये याद रख लेना है। एंड ये सबने पढ़ा होगा भारतीय काव्यशास्त्र में। इसके चार व्याख्याकार हुए हैं। कई बार उनको पूछा जाता है कि उनमें से कौन सा व्याख्याकार नहीं है, इस तरीके से प्रश्न रहता है। और यहाँ पर पूछा गया है कि इनकी व्याख्याकारों की जो क्रम है, जो सही अनुक्रम है, वो कौन सा है। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल उसी क्रम में रखे हैं। देखिए सबसे पहला ही विकल्प इसका ठीक हो जाएगा, भट्ट लोल्लट। भट्ट लोल्लट ने क्या कहकर जो है उसकी व्याख्या की थी, ये था आपका भट्ट लोल्लट ने बोला कि रस की क्या होती है, उत्पत्ति होती है। ठीक है, आरोपवाद ये बोलते हैं कि हम आरोपित कर देते हैं कि जैसे मान लीजिए जो हमारा नट है उसको ही हम क्या समझ बैठते हैं, नायक समझ बैठते हैं, ना राम समझ बैठते हैं कि वही क्या है, राम है, उसको हम आरोपण कर देते हैं कि ये राम है। हालांकि ये बहुत डिटेल में है, यहाँ पर आपको सिंपली इतना ही याद रखना है कि भट्ट लोल्लट के अनुसार जो प्रमुख जो इसने सिद्धांत प्रस्तुत किया, व्याख्या क्या कहकर प्रस्तुत की इसने, तो इसने उत्पत्तिवाद का सिद्धांत दिया या आरोपवाद का सिद्धांत इसने दिया है। कई बार इनका संबंध भी बोलता है वो कि इसमें किस प्रकार का संबंध है, तो उत्पाद्य और उत्पादक का संबंध है। तो ये एक बहुत ज़्यादा लंबी बात हो जाएगी, नहीं तो हमारे पास और भी प्रश्न अभी हैं देखिए, तो इसको हम बाद में कभी डिटेल में देखेंगे। भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है ये देखना। भट्ट लोल्लट ने बोला कि ये उत्पत्ति होती है रस की। शंकु कहते हैं कि रस की उत्पत्ति नहीं होती, बल्कि रस का हम क्या करते हैं, अनुमान लगाते हैं। दूसरे नंबर पर श्री शंकु आ जाते हैं, तो इन्होंने चित्र तुरंग न्याय, मतलब जिस प्रकार से यहाँ एक घोड़े का चित्र हम देखते हैं कि वो चित्र में दौड़ रहा है, हमें ये आभास तो होता है कि वो दौड़ रहा है, लेकिन क्या वो वास्तव में दौड़ रहा होता है, नहीं दौड़ रहा होता है। तो यही चीज़ कहकर इन्होंने इसकी क्या की, इसने बोला कि इसका हम अनुमान ही लगा पाते हैं कि वो वाकई में दौड़ रहा है। तो यही चीज़ यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि दूसरे व्याख्याकार जो है रस सूत्र के रहे, ये श्री शंकुक रहे, और जिन्होंने क्या कहकर इसकी व्याख्या की, उन्होंने बोला कि रस की क्या होती है, अनुमिति होती है, उसका अनुमान लगाया जाता है। तो इन्होंने दिया अनुमितिवाद। तीसरे नंबर पर आया भट्टनायक। भट्टनायक ने बोला ना तो रस की उत्पत्ति होती है, ना ही रस का अनुमान लगाया जाता है, बल्कि रस को हम क्या करते हैं, रस को हम भोगते हैं। इसलिए इनके सिद्धांत को क्या नाम दिया गया, भोगवाद नाम दिया गया है। फिर चौथा जो एक और सिद्धांत रहा, ये रहा अभिनव गुप्त का। इन्होंने क्या बोला, रस ना तो उत्पन्न होता है, ना ही अनुमान लगाया जाता है, ना ही उसको भोगा जा सकता है, बल्कि हम उसको अभिव्यक्त कर सकते हैं। इसलिए अभिनव गुप्त ने कौन सा सिद्धांत दिया, इन्होंने अभिव्यक्तिवाद का सिद्धांत जो है वो प्रस्तुत किया है। इस तरीके से कई बार अब इन सिद्धांतों को भी आपको पूछा जा सकता है। देखना, कई बार आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि इन्होंने जो सिद्धांत दिए हैं उनको क्रमानुसार लिखिए। तो सबसे पहले उत्पत्तिवाद आ जाएगा, फिर अनुमितिवाद आ जाएगा, फिर भुक्तिवाद या भोगवाद आ जाएगा, फिर लास्ट में आपका अभिव्यक्तिवाद आ जाएगा। इस तरीके से भी आपको क्रमानुसार लगाने के लिए ये प्रश्न पूछा जाता है। I hope कि आप सब लोगों को ये प्रश्न समझ आ गया होगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर तेरहवां प्रश्न देखिए, लोक भाषा को अपभ्रंश नाम न देकर देश भाषा कहने वाले विद्वान कौन है? ये बहुत ही सिंपल सा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक में भी आपको मिल जाएगा, गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे वाली पुस्तक में भी आपको ये प्रश्न दिया रहता है। बहुत बार पूछा गया ये प्रश्न है। देखिए यहाँ पर सिंपल सा था कि आचार्य भरत मुनि ने अपभ्रंश नाम नहीं दिया, बल्कि उसने इसको क्या कहा, देश भाषा कहा है। कई बार ऐसा प्रश्न भी पूछा जाता है, देखिए अपभ्रंश को देश भाषा नाम किसने कहा, तो यहाँ पर भी आपको यहाँ पर याद रख लेना है, देखिए भरत मुनि। लेकिन पहले पहल जब भाषा के तौर पर इसके उदाहरण प्रस्तुत होते हैं हमें, तो नाट्यशास्त्र में ही मिलते हैं अपभ्रंश के। वहां पर इसके लिए इसने क्या शब्द दिया था ये आपने बताना है मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर के। और क्या जो है पतंजलि के महाभाष्य में हमें अपभ्रंश के लिए जो शब्द मिलता है, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप जो है मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। और साथ साथ में आपको ये भी ध्यान रख लेना है, देखिए अपभ्रंश को न न की भाषा भी कहा जाता है, उकार बहुला भाषा रही है अपभ्रंश। इस तरीके से आपको ये चीज़ें थोड़ा सा याद रख लेना है। और अपभ्रंश का जो स्वर्ण युग था वो कब से कब तक था, ये भी इंपॉर्टेंट बात है, इसको भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दब सहाव पयास नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो ये था सिंपल सा प्रश्न, एक बार फिर से देवसेन इसके ग्रंथकार रहे हैं और इन्होंने लघु न्याय चक्र और बृहद न्याय चक्र जो है दो और भी ग्रंथ लिखे थे। और सबसे इंपॉर्टेंट रचना इनकी कौन सी रहेगी, वो रहेगी आपके पास देखना जो इंपॉर्टेंट है इनका श्रावकाचार, जिसमें आपको यहां पर ध्यान रख लेना है कि 250 छंदों में इन्होंने क्या किया है, श्रावक धर्म का वर्णन किया है। और इसी रचना को क्या माना जाता है, हिंदी की प्रथम रचना भी माना जाता है और ये देवसेन ने माना था, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और किस वर्ष की ये रचना है ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसको आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइएगा कि श्रावकाचार का जो रचना वर्ष है वो क्या है। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार ये पहला कभी माना जाता है देखना हिंदी साहित्य का, और रचना भी इनकी श्रावकाचार जो है पहली मानी जाती है। हेमचंद्र से अक्सर प्रश्न आपको पूछा जाता है, काव्यानुशासन इनकी रचना रही है, शब्दानुशासन रही है, सिद्ध हेम रही है, प्राकृत का पाणिनि ये रहे हैं, प्राकृत व्याकरण लिखा और अपने व्याकरण में इन्होंने कितने भाषाओं के व्याकरण प्रस्तुत किए हैं वो भी आपको यहाँ पर याद रख लेना है। देखिए इंपॉर्टेंट है देखना हेमचंद्र भी। एंड साथ ही साथ कुमारपाल जो इनके आश्रयदाता रहे उसके लिए भी इसने एक चीज लिखी थी, वो भी इंपॉर्टेंट है, उसको भी आपको याद रख लेना है। विद्याधर ये नाम जो है भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत भी आता है, इनकी रचना थी एकावली, इसको भी आप याद रखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना एकावली। जैनाचार्य मेरुतुंग, प्रसिद्ध जो जैन आचार्य मेरुतुंग रहे, इनकी रचना थी एक प्रबंध चिंतामणि, ठीक है, उसको भी आप यहां पर ध्यान रखिएगा। हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को चारण काल किसने कहा है? तो इस तरीके का प्रश्न आप देखते हैं कि जरूर पूछा जाता है, देखना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है हिंदी साहित्य का आदिकाल, पूरा का पूरा टॉपिक ही महत्वपूर्ण है आदिकाल का। वहां से नामकरण की दृष्टि से पहली चीज तो याद रखना है आपको कि नामकरण की दृष्टि से जो आदिकाल रहा है ये क्या माना जाता है, अत्यंत विरोधी एवं व्याघातों का काल माना जाता है, क्योंकि अलग अलग रचनाकारों ने इसका नामकरण जो है वो अलग अलग तरीके से किया है। इसीलिए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसको अत्यंत विरोधी एवं व्याघातों का काल कहा और साथ साथ में उसने बोला कि ये विचारों के मंथन का काल भी रहा है, ठीक है, इस बात को आपने याद रख लेना है। तो आरंभिक काल को चारण काल, वैसे चारण काल दो लोगों ने नाम दिया देखना, एक जो जॉर्ज ग्रियर्सन है, दूसरा डॉक्टर रामकुमार वर्मा है।
तो यहाँ पर जॉर्ज ग्रियर्सन कहीं नहीं है, इसलिए हम रामकुमार वर्मा इसका सही आंसर करेंगे। लेकिन एक चीज और ध्यान रख लेनी है कि रामचा रामकुमार वर्मा ने इसको संधि काल भी साथ साथ में कहा, क्योंकि इसने बोला कि ये जोड़ने का काम करता है हिंदी साहित्य से, ये जो प्रारंभिक काल रहा हमें जोड़ता है वही, इसलिए इसको इसने संधि काल नाम भी साथ साथ में दिया है। तो इस नाम को भी आपको याद रखना पड़ेगा। बाकी आचार्य रामचंद्र शुक्ल हम सब लोग जानते हैं, इसने प्रवृत्ति के आधार पर जो है सभी कालों का नामकरण किया है। तो प्रवृत्तिगत नामकरण इसने रखा भक्ति, जैसे आपका आदिकाल को वीरगाथा काल, और वीरगाथा काल भी इसने जो रासो साहित्य रहा देखना उसी को ध्यान में रखकर कहा, जो देशी भाषा काव्य की रचनाओं के अंतर्गत उसका आता है। कई बार ये वाला प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो रासो साहित्य की रचनाएं हैं ये कहाँ पर रहती हैं, मतलब किस प्रकरण में इन्होंने रखा था। तो देशी भाषा काव्य और अपभ्रंश काव्य, सामान्य परिचय और जो आपका लास्ट वाला आता है फुटकल रचना, तो कहाँ पर है, तो ऐसा भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है देखना। तो शुक्ल ने क्या काल कहा, वीरगाथा काल। रमाशंकर शुक्ल रसाल, इन्होंने इसको क्या काल दिया, जयकाल नाम की संज्ञा दी थी, तो ये भी ध्यान रख लीजिए। राहुल सांकृत्यायन, ये सिद्ध साहित्य के ऊपर इन्होंने काम किया, तो इसलिए बोला कि उस वक्त सिद्धों का जो बानियां उपलब्ध होती हैं, इसलिए जो सिद्ध सामंत काल ये कहलाया जाना चाहिए। और दूसरी तरफ जो देश में क्या थी, सामंती व्यवस्था थी, तो एक तरफ सिद्ध जो क्या थे वो तो बानियां रच रहे थे, और दूसरी तरफ जो सामंती व्यवस्था थी, इसलिए ये जो काल हो जाना चाहिए सिद्ध सामंत काल नाम इसको मिलना चाहिए। ठीक है, तो नामकरण की दृष्टि से देखना, एक आपका रीति काल है, दूसरा आपका आदिकाल है, दोनों ही नाम बहुत महत्वपूर्ण है, इन दोनों को ही आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, राजाश्रित कवि और चारण जिस प्रकार नीति श्रृंगार। तो एक चीज तो सिंपल सी होगी, देखिए यहां पर चारण की बात कर रहा है तो समझ लीजिए कि आदिकाल के संदर्भ में ये पंक्ति कही गई है। अब यहां पर पंक्ति को आपने खुद से देख लेना है। नीचे ये बोला गया है कि यह जो पंक्ति है ये किसने कही थी, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल के अपने जो प्रथम इनका जो पाठ रहा है देखना, उसी में इन्होंने ये बात कही थी। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल से बहुत सारी पंक्तियां इस पेपर में आपको मिल जाएंगी, उनको आप देख लीजिए। और अगर इसके बाद भी आपको ये लग रहा है कि ये ऐसे नहीं है वहाँ से, तो एक बार शुक्ल की बुक को आपने खोल के देख लेना, वहाँ से आपको ये सारी की सारी पंक्तियां मिल जाएंगी। और नेक्स्ट आता देखिए, बालचंद विद्या वही भाषा दूहू नहीं लग गई दुज्जन हासा, काव्य पंक्ति के रचयिता कौन है। तो यहाँ पर देखिए आदिकाल के ही समस्त ये रचनाकार हैं, देखिए चाहे वो आपका हेमचंद्र हो, जैनाचार्य मेरुतुंग हो, विद्याधर हो या फिर विद्यापति हो। यहाँ पर जैनाचार्य मेरुतुंग और विद्याधर, इन दोनों को कभी भी पंक्तियों से रिलेटेड प्रश्न इनसे नहीं पूछा गया है। तो थोड़ा बहुत हमें इस तरीके से भी देखना है कि कौन से रचनाकार ऐसे हैं जिनको अक्सर जो है पंक्तियों से रिलेटेड उनके प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हेमचंद्र और विद्यापति ही दो ऐसे नाम हैं जिनसे अक्सर ये प्रश्न बनता है पंक्तियों वाला भी। तो यहाँ पर जो विद्यापति हैं देखिए इनकी ये पंक्तियां रही है, इसको आपने जरूर याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक तो विद्यापति हो गया, एक अमीर खुसरो हो गया, हेमचंद्र हो गया, चंद्रबरदाई हो गया। इन तीन चार लेखकों से आपको कई बारी जो है पंक्तियां पूछी जाती हैं। हालांकि परमाल रासो जो जागनिक की रचना है उसकी भी है, उस वाली पंक्ति को भी आप थोड़ा सा याद रखें तो वो भी इंपॉर्टेंट है, उसको कभी कभार पूछ लेते हैं। लेकिन यहाँ पर विद्यापति और अमीर खुसरो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आदिकाल से, इनसे जरूर रचनाएं और पंक्तियां सब कुछ पूछी जाती हैं, तो इसको आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार भोज प्रबंध के ढंग का ग्रंथ कौन सा है? तो यहाँ पर भोज प्रबंध सीधा सा लिखा गया है, प्रबंध चिंतामणि, यही था इसका, यहीं से आपको इसको पहचान करनी थी, प्रबंध शीर्षक से ही लिखा गया था, इसी के चलते ही तो भोज प्रबंध के ढंग का जो ग्रंथ माना जाता है ये किसको माना जाता है? प्रबंध चिंतामणि। प्रबंध चिंतामणि के रचनाकार अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बता दिया है, तो उसको आप याद रख लीजिए। प्राकृत पिंगल सूत्र, शारंगधर पद्धति, कुमारपाल प्रतिबोध किसकी रचना है? बहुत ही सिंपल सा है, इनको भी आप साथ साथ में याद रखिए। मतलब एक चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है कि जितने भी आपकी आदिकालीन रचनाएं हैं उनके रचनाकार, और यहाँ पर अधिकतर देखिए अभी हम 19 प्रश्न तक पहुंच गए हैं, या तो साहित्य शास्त्र से प्रश्न पूछा गया है या फिर आदिकाल से ही प्रश्न यहाँ पर रखे गए हैं। ठीक है, तो आदिकाल बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना, यहाँ से आपको प्रश्न जो है सीधा सा पूछा जाता है। यहाँ पर रचनाएं भी उतनी ज्यादा नहीं होती जितनी हमें बाद के कालों में देखने को मिलती है। नेक्स्ट है फिर से आदिकाल के जो रचनाकार रहे, देखिए अमीर खुसरो, उनकी ये पंक्ति यहाँ पर रखी गई है देखना। ये कह रहे हैं कि मेरा जोबना नवेलरा भयो है गुलाल, कैसे गर दीनी बकस गोरी माल। ठीक है, हमेशा अमीर खुसरो और विद्यापति, मैंने पहले ही कहा था कि इन दोनों रचनाकारों से आपको पूछे जाएंगे प्रश्न। खुसरो की जो पहेलियां और मुकरियां हैं उनके कई बार अर्थ भी पूछे जाएंगे। कई बार इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि खुसरो की जो काव्य में किस बात की प्रधानता रहेगी, तो आपको याद रखना कि उक्ति वैचित्र्य जो है इनकी काव्य की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। उक्ति वैचित्र्य क्या होता है कि कहने की बात का मतलब एक विचित्रता के साथ कहने का गुण जो है वो इनमें रहा। अमीर खुसरो से आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है देखना कि आदिकाल में मनोरंजनपूर्ण साहित्य के लिए किसे जाना जाता है, तो ये अमीर खुसरो को ही माना जाता है। और खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि भी इन्हें ही कहते हैं। हिंदी गजल का प्रवर्तक जो है ये भी अमीर खुसरो ही रहे। अमीर खुसरो बहुत महत्वपूर्ण नाम है। बाकी यहाँ पर जितने भी हमारे पास नाम हैं देखिए इनकी पंक्तियां बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए चाहे वो कबीर हो, दादू दयाल हो या फिर विद्यापति हो, यहाँ पर अमीर खुसरो और विद्यापति इनको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल के फुटकल कवियों में स्थान दिया है। ये चीज भी याद रख लेना। देखिए आदिकालीन फुटकल कवियों में इनको स्थान दिया गया है और इनकी कुछ चीजें जो है वो हमें लौकिक साहित्य के अंतर्गत भी रखी गई हैं जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है। जैसे अमीर खुसरो की उसने क्या है जो लोकोक्तियां, पहेलियां, मुकरियां हैं वो लौकिक साहित्य के अंतर्गत रखी थी और विद्यापति की पदावली को वो लोक साहित्य के अंतर्गत रखता है। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। और विद्यापति को उसने ये भी कहा था कि इन्हें भक्त कवि नहीं समझना चाहिए, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनके बारे में कही थी बात, इसको भी रख लीजिए आप याद। I hope कि आप ये प्रश्न भी समझ गए होंगे। यहाँ पर कि पंक्तियों से रिलेटेड ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं देखना इस एग्जाम में, तो पंक्तियां आपको ज्यादा फोकस यहाँ पर करनी है। या फिर सीधा सा प्रश्न पूछा गया देखिए रचना को लेकर के। अगला प्रश्न एक बार फिर से है जो रचना से संबंधित है, सीधा सा प्रश्न पूछा गया है, परमात्म प्रकाश के रचनाकार कौन है? ये जो रचना है ना ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, या तो परमात्म प्रकाश या फिर दूसरी इनकी रचना है योगसार, ये हमेशा पूछी जाती है। तो इसके जो रचनाकार हैं योगेंद्र देव, इनका नाम कई जगह जो इंदु होगा, कई जगह इनका नाम जो है योगिंदु होगा। इस तरीके से इनका नाम जो है वो हमें मिलता है। तो जो भी नाम जो है इसका वो आपने देख लेना है। योगिंदु या फिर जो इंदु, ये दोनों ही नाम इसके ही हैं और यहाँ पर योगेंद्र देव लिखा गया है, तो परमात्मा प्रकाश और योगसार इनकी दो ही रचनाएं हैं। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इन्हें क्या माना है, ये मानते हैं कि अपभ्रंश में दोहा छंद का प्रवर्तन जो है वो इनसे हो गया था पांचवीं शती के आसपास। हालांकि डॉक्टर नगेंद्र ने जो इंदु को क्या माना, ये दसवीं शती के आसपास का रचनाकार मानते हैं, इसलिए हम स्वयंभू से ही मानते हैं कि दोहा छंद का आरंभ जो है वो उनसे ही हुआ था। और दोहा जो है वो किस भाषा का अपना प्रिय छंद माना जाता है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और साथ ही साथ में आप अगर ये भी याद रख लेंगे कि गाहा या गाथा छंद जो है वो किस भाषा का है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए बन सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आता है। देखिए श्री संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है, एक बार फिर से भक्तिकाल से संबंधित जो संप्रदाय हैं उनसे प्रश्न पूछा गया है। तो श्री संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे ये थे रामानुजाचार्य। इसको याद रखने की ट्रिक हमने एक रखी थी कि श्री राम क्या हैं, विशिष्ट पुरुष हैं। श्री से श्री संप्रदाय, राम से रामानुजाचार्य, विशिष्ट से इनका जो सिद्धांत है वो कौन सा है, विशिष्टाद्वैतवाद। ठीक है, इस तरीके से हम इसको याद रख लेते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल सा था ये और सबसे पहला प्रमुख संप्रदाय माना जाता है। और राम काव्य से संबंधित एकमात्र जो संप्रदाय है देखिए राम भक्ति से, तो वो भी आपका श्री संप्रदाय ही रहा है। हालांकि ब्रह्म संप्रदाय के अंतर्गत भी राम का जिक्र मिलता है, लेकिन इतना ज्यादा उसमें नहीं रहेगा। और यहां पर रामानुजाचार्य ने जो है भक्ति को क्या कर दिया था, सीमित कर दिया था समाज के कुछ वर्गों तक ही, या वो क्षत्रिय है या फिर आपका जो है ब्राह्मण होगा, उसी को ही ये भक्ति का अधिकारी समझते थे। लेकिन रामानंद ने बाद में क्या किया, इन्होंने भक्ति के मार्ग जो है वो सबके लिए खोल दिए थे। तभी इन्होंने कहा कि जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को जो भजे सो हरि का होई। और यहां पर आपको याद रख लेना कि जात पात का जो प्रथम विरोधी आचार्य माना जाता है ये रामानंद जी को माना जाता है। और रामानंद जी को ही उत्तरी भारत में भक्ति का क्या माना जाता है, पुरस्कर्ता या प्रवर्तक माना जाता है। तभी आचार्य जो आपके आचार्य नहीं सॉरी जो कबीर दास जी रहे, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि भक्ति द्राविड़ी उपजे लाए रामानंद, प्रकट किया कबीर ने सात सात दीप नौ खंड। बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, देखना उसको भी आप यहाँ पर याद रख लीजिए। मध्वाचार्य ने कौन सा संप्रदाय चलाया था, ब्रह्म संप्रदाय। वल्लभाचार्य वल्लभाचार्य ने, तो इनका था आपका जो आपका ये शुद्धाद्वैतवाद जो सिद्धांत रहा इनका, जो ब्रह्म जो आपके मध्वाचार्य ने ही चलाया था, देखना इनका ब्रह्म संप्रदाय उसी में ही आगे ये रहे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए दादू दयाल के जो शिष्य रहे हैं इनमें सतनामी संप्रदाय। मैंने आपको पहले ही कहा था कि भक्ति काल से संबंधित आपको क्या याद रखना है कि इनके जो प्रमुख संप्रदाय हैं उनसे आपको जरूर प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर एक और प्रश्न पूछा गया, देखिए जो सतनामी संप्रदाय है ये किसने चलाया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, सतनामी संप्रदाय। तो ये चलाया था जो जगजीवन साहब रहे, इन्होंने चलाया था। इसके अलावा भक्तिकाल में और भी संप्रदाय चले जो निर्गुण पंथ से संबंधित रहे, जैसे आपका साधु संप्रदाय था वीरभान के द्वारा चलाया गया, विष्णुई संप्रदाय था जम्भनाथ के द्वारा चलाया गया, हरिदास जो निरंजनी रहे उन्होंने निरंजनी संप्रदाय चलाया। बाकी जितने भी रचनाकार हैं अधिकतर रचनाकारों ने अपने नाम से ही संप्रदाय चलाए थे, जैसे दादू दयाल ने दादू पंथ, जिसको हालांकि बाद में परम ब्रह्म संप्रदाय नाम भी दिया गया, ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पर याद रख लेने हैं। और वैसे ही यहाँ पर सतनामी संप्रदाय जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप ज़रूर याद रख लीजिए। और जो साधु संप्रदाय है उसको आपने याद रख लेना है। विष्णुई संप्रदाय जो है वो भी याद रखने लायक है, उसको भी आप याद रखिए। और बहुत सारे संप्रदाय और भी रहे हैं, वो आपको नेट में सर्च करके मिल जाएंगे, आपके पास बुक में दिए रहेंगे, वहां से आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, रज्जब का नाम देखना इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसकी रचना थी सबंगी, इसको भी आप याद रख लीजिए। जगन्नाथ को इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण यहाँ पर अभी फिलहाल नहीं है, लेकिन सुंदरदास जो है ये यहाँ पर जो है ये सबसे ज़्यादा शिक्षित और श्रृंगार रस का कट्टर विरोधी माना जाता है, जो आपके ये भक्तिकालीन जो संत काव्यधारा के कवि रहे हैं उनमें से पंद्रह सौ छियानवे में इनका जन्म हुआ है, इसको भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए। नेक्स्ट है यहाँ पर उक्ति व्यक्ति प्रकरण के रचयिता कौन है। एक बार फिर से आदिकाल की एक और रचना पूछी गई है, यहाँ पर देखिए डायरेक्ट प्रश्न पूछा गया है। तो आदिकाल में गद्य साहित्य के अंतर्गत ये रचना आती है, इसको भी आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। गद्य साहित्य के अंतर्गत चार रचनाओं को हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले उसमें कुबले माला कथा आती है जो उद्योतन सूरी की रचना है, सात सौ अठारह के आसपास की रचना मानी जाती है, लेकिन उसका जो आ, उसके जो प्रमाण है वो हमें नहीं मिलते, जिसके चलते हम ये मानते हैं कि वो जो है प्रारंभिक रचना नहीं रही। उसके बाद राहुलबेल आती है दूसरी देखना, जो रोड़ा कवि की रचना मानी जाती है, वो प्रथम चंपू काव्य भी रहा, तो टोटली वो भी गद्य का नहीं था, लेकिन फिर भी हम गद्य साहित्य के अंतर्गत उसको रखते हैं। फिर उसके बाद आता है उक्ति व्यक्ति प्रकरण, तो ये है दामोदर भट्ट की रचना। ठीक है, इन्होंने इसको जो बनारस के आसपास के जो क्षेत्र थे वहाँ की संस्कृति का चित्रण उसमें किया है, लेकिन साथ साथ जो राजकुमार रहे वहाँ के उनको शिक्षित करने के लिए इन्होंने इसमें क्या था, व्याकरण के कुछ नियम भी दिए थे। इसलिए कई बार ये ऐसा प्रश्न भी पूछा जाता देखना कि उक्ति व्यक्ति प्रकरण का प्रकार क्या है, तो इनका ये व्याकरण ग्रंथ माना जाता है। इस बात को भी आप यहाँ पर साथ साथ में याद रख लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चीज आती है यहाँ पर देखिए हेमचंद्र। हेमचंद्र की थी प्राकृत व्याकरण, ये हम सब लोग जानते हैं, प्राकृत का पाणिनि, उसी के चलते कहा था इनको। और दूसरी चीज मैंने कहा था कि इन्होंने कितनी भाषाओं में जो अपना व्याकरण लिखा था, देखिए सबसे पहले इन्होंने संस्कृत में लिखा काव्यानुशासन, उसके बाद इनका प्राकृत व्याकरण आ जाता है, फिर लास्ट में शब्दानुशासन जो इन्होंने अपभ्रंश भाषा में लिखा था। तो कई बार प्रश्न ऐसा भी पूछा जाता है देखना कि इनके व्याकरण का जो प्रारंभिक भाग था वो किस भाषा में था और अंतिम भाग जो है वो किस भाषा में है, ये इंपॉर्टेंट है इसका, इसको भी आप याद रख लीजिए। और कुमारपाल चरित शीर्षक से इसने एक और महत्वपूर्ण जो प्रशस्ति परक ग्रंथ लिखा था अपने आश्रयदाता कुमारपाल के लिए, वहां पर इनकी एक पंक्ति आती है देखना, उसको भी आप जरूर याद रखिए, भला हुआ बहिनी जो मरिया मारा कंतु, ये वाली पंक्ति इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपने याद रख लेना है। तो गोविंद चंद्र हैं, ये इनके सभा पंडित थे देखना, ठीक है, दामोदर भट्ट जो है इन गोविंद चंद्र के ही सभा पंडित माने जाते हैं, इसको आपने याद रख लेना है। विद्यापति, विद्यापति की तो यहाँ पर नहीं होनी थी, विद्यापति की पदावली है, कीर्तिलता है, कीर्ति पताका है, भू परिक्रमा है, पुरुष परीक्षा है, है ना, जो दुर्गा भक्ति तिरंगणी है, शैव सर्वस्व सार है, दान वाक्यावली है। ठीक है, इस तरीके से विद्यापति की रचनाएं हैं, वो आप याद रख लीजिए। इसके अलावा इसने एक नाटक भी लिखा था, उसको भी आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका यहाँ पर जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध क्वेश्चंस थे, देखिए तेईस प्रश्न। इसके अलावा चौबीसवां प्रश्न हम देख लेते हैं।
चंदबरदाई को हिंदी भाषा का आदि कवि किसने कहा था? तो ये प्रश्न यहाँ पर गलत रखा गया था। देखिए इस पे जो विकल्प हैं वो यहाँ पर बिल्कुल सही नहीं है। अगर यहाँ पर मिश्र बंधु होता तब भी हम जो है मिश्र बंधु की ओर जा सकते थे, लेकिन मिश्र बंधु ही नहीं है। अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल होता तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने तो खैर कहा ही है कि चंदबरदाई जो है वो हिंदी के प्रथम महाकवि हैं और महाकाव्य उसको किसने माना, जो आपका पृथ्वीराज रासो है उसको उसने माना था, लेकिन यहाँ पर नहीं कहा गया है और आयोग ने इसका आंसर हजारी प्रसाद द्विवेदी दिया था, जो कि बिल्कुल गलत है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का प्रथम कवि माना था अब्दुल रहमान को, और जिनकी प्रसिद्ध रचना मानी जाती है देखना संदेश रासक। संदेश रासक जो लोकाश्रित प्रेम काव्य है उसको इन्होंने माना था पहला कवि और पहली रचना। लेकिन रामकुमार वर्मा ये तो हम सब लोग जानते हैं, स्वयंभू को मानते हैं, ठीक है, इन्होंने स्वयंभू को माना। राहुल सांकृत्यायन ये सिद्धों में जो सरोज वज्र और राहुल भद्र के नाम से जाने जाते हैं, देखना सरप्पा, उसको इन्होंने हिंदी का पहला कवि माना था। और आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने इस तरीके की कोई महत्वपूर्ण बात नहीं कही है। अगर आपको पता है तो क्या है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रख लेना है कि इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए था, शुक्ल हो सकता था इसका राइट आंसर, लेकिन वो विकल्प में नहीं था। नेक्स्ट आता देखिए पृथ्वीराज रासो के अध्यायों का नाम क्या है, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है, तो सिंपल सा प्रश्न था इसमें इसमें समय तो कितने हैं इसमें देखना 69 है और अड़सठ प्रकार के इसमें क्या हैं, छंद हैं। ये भी आपको याद रख लेना है। जो चंदबरदाई था उसको छप्पे छंद का राजा भी कहा जाता है, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, इस बात को भी आप याद रख लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए सिद्धों में सरोज वज्र, ये मैंने अभी आपके साथ डिस्कस कर लिया कि सरोज वज्र और राहुल भद्र के नाम से सरप्पा को ही जाना जाता है और सिद्धों में सबसे पुराने सरप्पा थे। कणहप्पा जो है ये विद्वान थे सबसे ज्यादा, दार्शनिक, जो दार्शनिकता के आधार पर इन्होंने क्या लिखे, अपने ग्रंथ लिखे थे। शबरीपा इन इन्होंने चर्यापद या चर्यागीत लिखे जो अनुष्ठानों के समय गाए जाते हैं, उसके दोहरे अर्थ निकलते थे, इसलिए इसने क्या किया, दृष्टिकूट पदों की रचना की है, ये भी आपको याद रख लेना है। लुईपा ये सिद्धों में सबसे ऊंचा स्थान रखते थे और दारिकप्पा जो है वो इनके क्या हो गए थे, शिष्य हो गए थे। दारिकप्पा कहाँ के शासक थे ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना कि किसके जो शिष्य जो है दारिकप्पा जो राजा थे वो हो गए थे और वो कहाँ के राजा थे, ये आपने यहाँ पर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन में। I hope कि आपको ये प्रश्न भी अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। और साथ ही साथ में आपको ये भी ध्यान रख लेना है कि सिद्धों में ही हमें सबसे पहले जो है वो क्या मिलते हैं, गेय पदों की शुरुआत जो है वो इनसे ही हुई है। अब गेय पद क्या होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, जिनको हम गा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम कौन है। तो भक्ति काल के ऐसा नहीं है कि हर किसी कवि को आपको पूछा गया, देखिए जो भी प्रमुख नाम है सिर्फ उनको ही रखा गया है। और हमेशा जब भी हमें इस प्रकार के क्रमानुसार वाले जो प्रश्न आते हैं देखना, जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाकार होते हैं उनको ही पूछा जाता है, या ये तार सप्तक के भी हो सकते हैं कवि, या अष्टछाप के कवि भी हो सकते हैं। यहाँ पर हमें भक्ति काल के जो प्रमुख चार स्तंभ हैं उनको रखा गया है। देखिए कबीर तेरह सौ अंठानवे में था, सूरदास जो है चौदह सौ अठहत्तर में था, जायसी जो चौदह सौ बयानवे में आए और तुलसीदास जो पंद्रह सौ बत्तीस में इनका जन्म वर्ष माना जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो सही क्रम हो जाएगा ये विकल्प नंबर ए जो ए ही इसका हो जाएगा, तेरह सौ अट्ठानवे, चौदह सौ अठहत्तर एंड चौदह सौ बयानवे और तुलसीदास पंद्रह सौ बत्तीस। इस तरीके से आप यहाँ पर याद रखिए, ऐसे प्रश्न जो है आपको पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट आता है देखिए, धर्म की भावनात्मक अनुभूति या भक्ति जिसका सूत्रपात महाभारत काल में और विस्तृत प्रवर्तन पुरंग काल में हुआ था, कभी कहीं दबती कभी कहीं उभरती, किस प्रकार चली आ रही थी, भक्ति के विकास के बारे में उपयुक्त विचार। देखिए भक्ति काल के संदर्भ में ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ये नाम कहा है, मतलब शुक्ल के इतिहास में इन्होंने यह कहा भक्ति काल के संदर्भ में। ठीक है, तो इस बात को भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, प्रेम स्वरूप ईश्वर को सामने रखकर भक्त कवियों ने हिंदुओं और मुसलमानों दोनों को मनुष्य के समान रूप में दिखाया है। तो ये भी आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही पंक्ति कही थी। तो मैंने पहले ही कहा था देखिए कि शुक्ल के इतिहास से बहुत सारी पंक्तियां आपको मिल जाएंगी और शुक्ल के इतिहास से मैं समझता हूं कि हर एक पंक्ति अपने आप में एक प्रश्न बन जाती है, तो इसलिए उसको थोड़ा सा हमें ध्यान से देख के जरूर जाने की जरूरत है। ठीक है, सुफल जन्म मोको गुरु कीना, दुख बिसर सुख अंतर दीना, ज्ञान दान मोको गुरु दीना, राम बिन जीवन हीना। उपरोक्त काव्य पंक्तियां किस कवि हैं? तो यहाँ पर गुरु की महिमा जो है ये नामदेव ने इस पंक्ति को रखा है। देखना नामदेव का संबंध कहाँ से था, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। नामदेव किस जाति से संबंधित थे, क्या इनका व्यवसाय था, इस तरीके से प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। इनकी अधिकतर रचनाएं जो हैं वो किस शीर्षक से रखी गई थी, यहाँ पर ये ध्यान आपको याद रखना है। नामदेव जो है वो किस संप्रदाय में दीक्षित थे, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसको भी आप याद रख लीजिए। यहाँ पर ध्यान रखना है। देखिए अभी तक हम लगभग अपने 27 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि भक्ति से, भक्ति काल से आगे कोई भी प्रश्न हमें नहीं मिला है। तो बहुत ज़्यादा फोकस यहाँ पर क्या किया गया है, जो हमारा आरंभिक काल है उसको ही किया गया है। ठीक है, तो उनतीस प्रश्न हमने देखे हैं। देखिए यहाँ पर तो तीसवां प्रश्न क्या था, यहाँ पर आपका नामदेव से संबंधित एक पंक्ति रखी गई है। चलिए एक दो प्रश्न और देख लेते हैं। यहाँ पर अगला प्रश्न है, जब हम होते तब तू नहीं, अब तू ही है मैं नहीं। तो भक्तिकालीन जो कवि रैदास रहे, इनकी ये पंक्ति है। रैदास ने जाति शब्द का इस्तेमाल सबसे ज्यादा किया था अपने काव्य में, इस बात को भी आपने याद रख लेना है। रैदास को हिंदी का प्रथम दलित कवि भी माना जाता है, इस चीज को भी आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना संत कवि रैदास जी का, इससे प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। खासकर इससे ज्यादातर जो प्रश्न बनता है वो इसकी पंक्तियों से ही प्रश्न बनता है, ना कि इसकी जो रचनाएं थी। हालांकि इसके जो चालीस पद माने जाते हैं वो इनके जो गुरु अर्जुन देव ने जो गुरु ग्रंथ साहब थी देखना उसका संपादन किया था, उसमें इसके जो चालीस पद जो है संकलित मिलते हैं। उस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। अगला जो प्रश्न है देखिए, ज्ञानबोध के रचयिता कौन है? तो ज्ञानबोध बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है देखना। यहाँ पर जो आपका भक्तिकाल रहा, निर्गुण जो संत कवि रहे उनसे ही प्रश्न पूछा गया। तो हमारे जो मलूक दास हैं ठीक है, मलूक दास की ये रचना रही है ज्ञानबोध। यहीं पर एक प्रश्न आपके लिए आता है कि ज्ञान समुद्र किसकी रचना है, विकल्प आपके लिए यही रहेंगे, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताना है। अक्षर अनन्य एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, इसकी एक रचना आती है देखना, राजयोग ध्यान योग, ऐसी कुछ एक रचना है इनकी, इसलिए यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि योग साधना पर वैसे तो जितने भी हमारे निर्गुण संत कवि रहे हैं योग साधना पर बल देते हैं, वैराग्य भाव पर बल देते हैं, लेकिन अक्षर अनन्य ने जो है योग साधना पर ही ज्यादा महत्व दिया था, इसलिए इनकी रचनाओं को आपको जरूर याद रख लेना है। और अक्षर अनन्य किस वीर शासक के ये गुरु माने जाते थे, ये भी आपको कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताना है, ये प्रश्न भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। कासिम शाह, इनकी रचना थी हंस जवाहिर, उसको भी आप याद रखिए, ये सूफी प्रेमाख्यानक रचनाकार रहे हैं। नेक्स्ट आता है निर्गुण पंथ के संतों के संबंध में यह अच्छी तरह समझ रखनी चाहिए कि उनमें कोई दार्शनिक व्यवस्था दिखाने का प्रयत्न व्यर्थ है। ये किसने कहा था? ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही कहा है। तो ये थे आज के 33 क्वेश्चंस एंड आगे के जो 33 हैं इनको हम अगले पार्ट में दिखाने की कोशिश करेंगे और तीसरा पार्ट हमारा और आखिरी पार्ट रहेगा इस क्वेश्चन का, वो हम उसके बाद डिस्कस करेंगे। आई होप आपने इन 33 प्रश्नों से लगभग लगभग इतने ही प्रश्न और बनाए होंगे और ज़रूर आपको आइडिया भी लग गया होगा कि अभी तक के किस तरीके के प्रश्न यहाँ पर रखे गए हैं। अधिकतर प्रश्न आप देखते हैं यहाँ पर पंक्तियों से पूछे गए हैं और दूसरी चीज़ वहाँ पर क्या रखी गई है देखना, सिंपल सा कि आपको जो रचनाएं हैं वो पूछी गई हैं या उन रचनाओं का थोड़ा बहुत प्रकार और कौन सा कवि जो है वो किस धारा के अंतर्गत आता है, यही प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं और इससे ज़्यादा डिफिकल्ट आपको यहाँ पर प्रश्न जो है वो नहीं दिखेगा। तो आ, इस वाली वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। दूसरा पार्ट हम बहुत जल्द आपके बीच लेके आएंगे एंड आई होप आपको प्रयास अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि Hindi sahitya warta जो है वो आपके लिए इस तरीके का बेहतर कंटेंट देने के लिए हमेशा प्रतिबद्ध रहा है। शुक्रिया, इनकलाब जिंदाबाद।